प्रान प्रतिष्ठा के साथ आयोद्या में श्री राम प्रतिष्ठत हो गए लेकिन राम के नाम पर आम जनता के भाव को जागरित रखना है कम से कम 24 के चुनाव संपन्न होने तक इसे शिरोधार्य करना है क्योंकि ये वोटों की ऐसी म्रिग त्रिशना है कि विपक्ष रूपी मारिच को सिर्प राम ही परास्त कर सकते हैं और यही वज़ा रही कि आज यूपी विधान सभा में योगी सरकार ने अपना आठवा और अब तक का सबसे बड़ा बजट जारी करते वे इसे शिराम के नाम समर्पित किया लेकिन विपक्ष ने इसे भी मुद्दा बना लिया क्योंकि 80 सीटों का एजेंडा सेट हो चुका है और दिली की गद्दी तक पहुंचने का रास्ता यूपी से ही होकर गुजड़ता है तो आज देखिए यूपी का बजट हिंदू वोट बेंक टागिट देखिए बजट की सुरुवात में बजट के मध्य में और अंत में भी प्रवुस्री राम है ये 90 परसेंट बजट का पैसा 10 पर्षेंट लोगों पर और बजट का 10 परसेंट 90 पर्षेंट लोगों के लिए 2024 के लोग सभाग चुनाफ से पहले यूपी के 80 सीटों को साधने के लिए बीज़ेपी की योगी सरकार ने अपना आठवा बजट पेश किया मुख्यमंत्री योगिया दितनात के नेतरत में वित्तमंत्री सुरेश खन्ना ने वित्तिय वर्ष 2024 का वाशिक बजट पेश किया विधान सभा में पेश बजट पदेश के इतिहास में अब तक सबसे बड़ा बजट बजट 7,36,437,71 लाख रुपे बजट में 24,863,57 लाख रुपे की नई योजनाए भी शामिल की गई प्रदेश सरकार के बजट में महिला, युवा, किसान और रोजगार स्रजन पर सारवाधिक जोर दिया गया है वित्य वश्च के बजट में राजकोशे घाटा 3,46 दी है यूपी सरकार के बजट को सियम योगया दितनाथ ने श्री राम को समर्पित किया उन्होंने कहा कि आजका जो बजट है वो प्रभुश्री राम को समर्पित करते हुए लोकमंगल की भावना को समर्पित किया गया आजका जो बजट है प्रभुश्री राम को समर्पित करते हुए कि बज़ट की सुरुवात में, बज़ट के मध्य में और अंत में भी प्रवुस्री राम है, उनके विचार में, उनके संकल्प में, एक-एक सब्द में सीर राम है वह अकलेश यादव ने कहा कि प्रदेश के 90 फीजदी लोगों को 10 फीजदी बजट का हिस्सा मिला है बड़े विफसायों को फाइदा पहुँचाने की कोशिश की गई, अकलेश यादव ने कहा कि यूपी में लोगों को छीकने पर भी अब टैक्स देना होगा ये केवल बजट दस परसेंट संपन लोगों के लिए बना रहे हैं नब्बे परसेंट बजट नब्बे परसेंट लोगों के लिए बजट नहीं है ये नब्बे परसेंट बजट का पैसा दस परसेंट लोगों पर और बजट का दस परसेंट नब्बे परसेंट लोगों के लिए ये सरकार पहले दिन से कर रही है और इसका परड़ाम यही होगा कि गैर बराबरी बढ़ेगी, खाई बढ़ेगी, अमीरी गरीवी के बीच में दूरी बढ़ेगी बजट को प्रभुश्री राम को समर्पित करना बीजेपी का दो हजार चौबीस के लिए मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है योगी सरकार ने इससे सीधा हिंदू वोटर्स को पार्टी से जोडने की कोशिश किये धार्मी कस्थलो के विकास और इंफ्रास्रक्ट्रक्टर डेवलप्मेंट के माध्यम से ये दिखाने की कोशिश किये है कि बीजेपी ही हिंदू की सच्चे ही तैशिये लेकिन बजट को श्री राम को समर्पित करने के बाद सही सूबे के सियासत गर्मा गई योगी सरकार ने अपने आठवे बजट को भगवान राम को समर्पित किया है लेकिन उत्तरप्रदे सरकार हमेशा एक थीम बनाती है अपने बजट में थीम लेकर चलती है और इस बार का थीम इनका लोकमंगल है लोकमंगल जो भगवान राम की सिक्षा से और उनके कारेओं से और जो पूरा संदेश उनका है उससे जुड़ता है तो ये योगी सरकार का लगता दो कारेकाल में आठवा बजट है जिसके जरीए 24 में हिंदू वोटर्स को साथने की सबसे बड़ी कोशिश की गई है यूपी के लिए कहा भी जाता है कि यहाँ धर्म की राजनीती पूर्जोर होती है और ऐसे में धर्म को शस्त्र बनाकर बीज़ेपी 24 की बैतर्णी पार करने की जुगत में जुटी है तो फिर ये जानना समझना जरूरी हो जाता है कि कैसे इस बज़ट का असर आने वाली लोग सभा चुनाओं में भी देखने को मिल सकता आईए आपको हम दिखाते हैं इस बज़ट की खास बाते हैं देखें आयोध्या काशी मतुरा और महा कुम्ब के लिए योगी सरकार ने अपना ख़जाना खोल दिया है द्वार खोल दिया है इसे आप दरसल तीठाटन पॉलिटिक्स भी कहें तो गलत नहीं होगा यानि आयोध्या के साथ-साथ मतुरा और महा कुम्ब को भब और दिव्य बनाने के लिए योगी सरकार ने बज़ट का ख़जाना खोल दिया है और यह साब दर्शाता है कि बीचेपी हिंदू वोट बैंक को साधने की कोशिश में जोटी है 24 से पहले जो प्रदेश में 80% के विकास और इससे जो जुड़ा हुआ इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसके डवल्प्मिन्ट के लिए दिये हैं लोग सभा चुनाव से कुछ समय पहले यह पेश हुआ है तो ऐसे में इस बज़ट में सरकार हर बर्ग को साधने की कोशिश भी कर रही है धार्मे के शहरों के व अथुरा के विकास की भी योजना है और बजट में आयोध्या में सिर्ट जो महर्शी बालमी के इंटरनाशनल लेयर पोर्ट है उसके विस्तार के लिए 150 करोड रुपए का प्रावधान है इसके लाब आपको ये भी बता दें कि आयोध्या में अंतरास्टियर रामायन और वैदिक शोद संस्थान उसके लिए बजट में 10 करोड रुपए का आवंटन किया गया है शहर के विकास के लिए भी अब जो डेवलपमन का काम देखने को मिलेगा 100 करोड रुपए उसके लिए भी रखे गये हैं याने इस बजट में योगी सरकार ने सुबे के सबसे राज्य देश की सबसे बड़ी सियासत का विद्यालय माना जाता है जिसने योपी जीत लिया मान लिया जाता है कि दिल्ली में भी वही सरकार बनाएगा तभी तो जब 2014 में बीजेपी को केंदर में सरकार बनानी थी तो अपने सबसे बड़े चेहरे नरिंद्र मोदी को उत् जान से लगी हुई है दोहजार चौबीस के चुनाव में आयोध्या बीजेपी का सबसे बड़ा रामबार है वहीं बीजेपी मतुरा काश्री का मुद्धा भी यूपी में इस बार खुब जोर शोर से उठाने जा रही है शही वज़े है कि हिंदू वोट वैंक को साधने के ल साड़े तीन करोन चार करोन लोग सालना आते हैं काशी में बारा करोन लोग आते हैं अए उध्या में 6-7 करोन लोगों के आने की संभावना है शायद साल के अंतक बढ़ते-बढ़ते 12-14 करोन लोग वहां पहुंच जाएं तो इतनी बड़ी तादाद में जहां पे लोग आ पर ऐसे में भारती जनता पार्टी और इंडिया गटबंदन अपने अपनी तयारियों में जुटी एक तरफ बीजेपी हिंदुत्व के साथ यूपी की सभी जातियों को साधने की कवायद में जुटी है तो वहीं समाजवादी पार्टी पीडिय यानी पिछडा दलित और पसंखक का नारा दे कर जीत की रहा तयार कर रही बीजेपी ने कास्ट पॉलिटिक्स को साधने के लिए सुहेल देव भारती समाजवादी पार्टी अपना दल सोने लाल और निशाद पार्टी को पाले में शामिल किया तो दूसरी तरफ इंडिया एलाइंस के जरीए समाज सीटों के लिहाद से भी देखें तो यूपी से सबसे ज़्यादा सीटे आती हैं असी सीटे लोग सभा की आती हैं यूपी से यानि जो यूपी जीत लेगा वो देश पर राज करेगा और इसलिए हार्ड कोर हिंदूत्य की राजनीती करने वाली बीजेपी ने हिंदू अबादी 89.73 फीसिदी मुसलिमों की आबादी की बात करें 19.26 पीसिदी यानि साल 2011 की जनगर्ना क्योंकि उसी वक्त ये जनगर्ना हुई थी आखिर में याद की जरूतर प्रदेश की कोले जन संख्या अगर इस हिसाब से हम आपको बताएं आंक्रों की जुबानी बताएं तो ये हो जाती है 19.98.12.341 उस वक्त थी और इसमें 15.93.12.654 ये हिंदुों की आबादी हुई जबकि इसके बनिस पर अगर मुसलिम आबादी आप देखें तो सिर्फ 3.84.83.967 ये मुसलिम आबादी है यानि इस हिसाब से ये आक्रा जो है ये 79.73 और 19.26 पॉसेंट ये प इतना कितना है ये तो आपने दो देखें अब सिख देखें पॉइंट 32% इसायों की बात करें 0.18% महज इतना ही आकड़ा है इनका इसके लावा आपको बता दें और कौन-कौन से बाद जैन इनकी भी बात करें तो इनकी भी तादा देखने को मिलती है और वो भी काफी ज् और अन्य धर्मों की बात कर ली जाए तो बौधों की संख्या है 0.10 इसके लावा जैन 0.11 अन्य धर्मों की बात करें तो पॉइंट महज 0.1% है यानि यूपी की कुल आबादी का सबसे बड़ा हिसा है हिंदुों का और ऐसे में बीजेपी ये जानती है समझती है और अगर इस वोट बैंक को साध लिया तो फिर यूपी के असी सीटों को साधना भी आसान हो जाएगा क्योंकि ये बात भी साफ है कि प्रदेश का आलपस संख्यक वोट बैंक जो है वो बीजेपी का कोर वोट बैंक कभी नहीं रहा न है और इस चुनाव में भी ऐसी कोई उमीद जहां पर सियासी दलगत राजिनिती और इससे बढ़कर कास्ट पॉलिटेक्स देखने को मिलती है तो ये तैयारी भाज़पानी अपने अस्तर पर क्योंकि जब मौका है और चुनाव से महज कुछ पहले दिखा दी है उत्तर प्रदेश से लोग सभा के 80 सीटे निकलती ये किसी भी राजि के सारवाधिक सीटे है यूपी के राजनिती को समझने के लिए जानकार इसे चार हिस्सों में बाट कर देखते है पूरवांचल पश्मी यूपी अवद्व और बुंदेलखन अब इन सभीक शेत्रों क पश्मी यूपी के जाती गणित पर गोर करें तो संख्या वैसे तो मुस्लिम वोटर्स के सबसे सादा है जो करीब 36-38 फीस्दी है लेकिन 16-17 फीस्दी जाट भी है जो यूपी का सियासी समिकरन बनाने और बिगारने की ताकत रखते है इसके लावा पश्मी यूपी में द माना जाता है और किसानों की यहां निर्णाइक भूमिका रहती लेकिन पिछड़े होने के बाब जूद देश को पांच प्रधान मंत्री देने वाला इलाका भी यह पूर्वांचल ही इसक्षेत्र में राजभर निशाद और चोहान जाती का बोल बाला रहता है इसक्षेत्र से लोकसभा के कुल 26 सीटे निकलती हैं 130 विधान सभा सीटे होती है पूरी यूपी की ही 32 फीजदी आबादी इस पूर्वांचल में रहती पूर्वांचल के बाद अगर यूपी में किसी क्षेत्र को सबसे बड़ा माना जाता है तो वो है अवद इसे जानकार मीनी यूपी भी कहते हैं इसक्षेत्र में किसी भी पार्टी के लिए जीत का मतलब होता है कि पूर्वांचल में भी अच्छा प्रदेशन होने वाला है अवाद में कुल लोकसभा की 18 सीटे निकलती है यानि ये वो इलाका है जहां जिसने जीत दर्ज की माना जाता है कि के करीब है कुर्मी समुदाय भी साथ फीजदी ही चल रहा है बुंदेल खंड यूपी का वोक शेत्र जो कई बार जलसंकट की वजह से सुर्खियों में बना रहता है बुंदेल खंड इलाके से लोकसभा की पांच सीटे निकलती है और ये एक शेत्र OBC और दलित वोटरों क की वजह से निनायक माना जाता है इसक्षेत्र में सामान ने वर्ग के कुल 22 फीजदी वोट हैं सामान ने वर्ग में ब्राम्हन ठाकुर शामिल है इसके लाब OBC की एहम जातिया जैसे की कुर्मी निशाद कुश्वाह भी बुंदेल खंड में ही सकनी है इनके कुल आबादी 43 प्रतिशत के करीब बैठती है मुंदेल खंड में दलित वोटर की बात करे तो वो भी 26 फीजदी के आसपास है यानि 80 के 80 सीटों को साधने के लिए बीजेपी लगातार उन मुद्दों पर फोकस कर रही है जो सीधा हिंदूों को टच करे ताकि बीजेपी का 80 सीट जीतने क सपना साकारों लेकिन भरोसा जीतने की जरूरत है लोग बिदांसवा चुनाओं में अच्छा परफार्म किया था और अपने सहयोगी दलों से ज्यादा अच्छा परफार्में समाजवाधी पार्टी का था लेकिन यह इतना आसान भी नहीं क्योंकि यूपी में हिंदू वोट बैंक भी कैसा राजे है जहां चुनाओं में मोध्दे काम करें या ना करें लेकिन जातियां जरूर काम करती है। राम राज लाना है तो जातिया अधारिक जंगर्णा से ही ये संभव होगा उत्तर प्रदेश की 80 लोग सभा सीटों पर ऐसे में जातिगत आकणों की बात करना जरूरी हो जाता है आईए वो समिकरण भी हम आपको समझाते हैं जातिया समिकरण समझे देखें OBC कितने हैं OBC इ 20-20 फीसिदी इनकी अबादी है ऐसे में ये कुल मिला करके आकणा नजर आता है लेकिन इन ही में अगर आप अनुमानों की मताबिक उत्तर प्रदेश में दलितों में सबसे ज्यादा हिस्सेदारी किसकी है उसकी बात करें और बाकी कास्ट की भी बात करें तो देखें दलित करें 3.36 और कुर्मी 3.02 फीसिदी ये कास्ट पॉलिटिक्स है और ऐसे में बहुत जादा महत्तोपोन हो जाता है इनको साधना यानि हिंदूओं का वोट कई भागों में डिबाइड़ है बटा हुआ है और ये वोट कुछ बीज़ेपी के हिस्से में कुछ अकिलेश के हिस् इंदमारी का प्लैन जरूर बना रहे हैं क्योंकि वो अलग अलग तरीके से अपने अकेले दम पर चुनाव मैदान में उतरने जा रही है यूपी में मोदी और योगी के नाम से टकराना इंडिया गटबंदन के लिए इतना आसान नहीं होगा और ये बात खुद नई नवे में गिरेंगी दिल्ली के सत्ता पर उसी के दावेदारी सबसे जादा मजबूत होगी ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस टानिफोर